दोस्तों, सोमवार के दिन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के नेतृत्व वाला डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल की तरफ से कई सारे बड़े डिसीजन लिया गया। रिपोर्ट के मुताबिक उस दिन करीबन छिहत्तर हजार करोड़ रुपए के नए प्रोजेक्टों को लेकर अप्रूवल दिया गया, तो साथ ही साथ नेवी के एक लॉन्ग पेंडिंग और काफी महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट को लेकर भी अप्रूवल दिया गया। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि अब सोमवार के डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के इस अप्रूवल के बाद नेवी के बेड़े को और मजबूत करने को लेकर नए आठ जहाजों का निर्माण किया जाएगा और ये आठ जहाज Next Generation के कॉर्वेट क्लास के अंतर्गत आता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि नेवी के लिए जो आठ Next Generation के कॉर्वेट को बनाने का बात कहा जा रहा है, असल में ये कितना ताकतवर जहाज होगा और किस तरीके से ये Indian Navy के ताकत को और मजबूत कर सकेगा। दोस्तों, डिटेल में Next Generation corvette के बारे में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, सोमवार के दिन डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल की तरफ से एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया गया है और ये डिसीजन है नेवी के लिए आठ नए जहाजों को निर्माण करने का अनुमति। हालांकि इसके अलावा सर्वेलेंस प्लेन, आर्मी के लिए नए वॉर फाइटिंग व्हीकल और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के लिए एक निर्देश भी था जो इंडिजीनियस एरो इंजन मैन्युफैक्चरिंग को लेके था। बताया जा रहा है कि सोमवार के दिन डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल की तरफ से टोटल छिहत्तर हजार तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए के डोमेस्टिक इंडस्ट्रियों को लेके अप्रूवल दिया गया है। पर दोस्तों, अगर देखा जाए तो ये छिहत्तर हजार तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए के अप्रूवल के अंदर करीबन आधा तो नेवी के ये Next Generation के कॉर्वेट के लिए ही केवल मात्र था। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक नेवी के लिए जो आठ जहाजों को निर्माण किया जाएगा इसका लागत छत्तीस हजार करोड़ रुपए तक होगा। पर दोस्तों, यहाँ पे बात यह है कि नेवी के ये जहाज असल में कितना ताकतवर हो सकता है। दोस्तों, नेवी के अगर फ्यूचर प्रोजेक्टों को देखा जाए तो नेवी अपने बेड़े में एक सौ पचहत्तर जहाजों को शामिल करना चाहता है, जिनमें ये आठ जहाज भी होगा। पर नेवी के अगर सभी फ्यूचर कॉर्वेट श्रेणी के जहाजों को देखा जाए तो टोटल फिलहाल नेवी तीन अलग अलग टाइप के कॉर्वेट श्रेणी के जहाजों को लेके आगे बढ़ रहा है, जिनमें anti submarine warfare shallow water craft जो कि एक एस डब्ल्यू कॉर्वेट होगा, Next Generation मिसाइल वेसल जो कि A S U W corvette होगा और Next Generation corvette जो कि एक सिंपली कॉर्वेट होगा। हालांकि इन तीन प्रोजेक्टों में एक प्रोजेक्ट मतलब anti submarine warfare shallow water craft के ऊपर ऑलरेडी काम शुरू हो चुका है। ये नौ सौ से नौ सौ नब्बे टन वजन के एक इंडिजीनियस ऐसा जहाज होगा जो छिछले पानी में सबमरीनों को ढूंढ सकेगा। हालांकि ये जो प्रोजेक्ट है इसके अंतर्गत सोलह जहाजों को निर्माण किया जाना है, लेकिन इन सोलह जहाजों को टोटल दो हिस्से में बांट दिया गया है और दो अलग अलग इंडिजीनियस डिजाइन जो कि लगभग लगभग सिमिलर है उसे लेके Garden Reach शिप बिल्डिंग और मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड काम कर रहा है। दोस्तों, माझेगांव डॉकयार्ड लिमिटेड असल में आठ जहाजों का निर्माण करेगा तो वहीं पे Garden Reach ship building and engineering के तरफ से भी आठ जहाजों का निर्माण किया जाएगा, जिनमें टोटल अब तक के रिपोर्ट के मुताबिक नौ जहाजों का कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। हालांकि सात अन्य जहाजों के कंस्ट्रक्शन भी इन नौ जहाजों के बाद शुरू किया जाएगा।
बाकी रहा नेवी के Next Generation मिसाइल वेसल का प्रोजेक्ट, तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत टोटल छह जहाजों के ऊपर काम किया जाना है, जो कि 2200 टन से लेके 2800 टन के दरमियान होगा। दोस्तों Next Generation मिसाइल बोट के प्रोजेक्ट के अंतर्गत मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा 2 जनवरी साल 2015 में रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी किया गया था और करीब करीब छह साल गुजरने के बाद फरवरी 23 2021 के दिन कोची शिपयार्ड लिमिटेड ने इन जहाजों को निर्माण करने का कॉन्ट्रैक्ट को जीत लिया और बताया जा रहा है कि ये छह Next Generation मिसाइल वेसल को करीबन दस हजार करोड़ रुपए के लागत से नेवी के लिए निर्माण किया जाएगा। दोस्तों ये Next Generation के missile vessel basically BrahMos antiship मिसाइलों को कैरी करने को लेके है। हालांकि इसके अलावा इसमें ओटा मलारा 76 मिलीमीटर के super rapid gun mount, AK 630 close in weapon system, 32 cell vertical launching system जो कि vertical launching short range surface to air missile के लिए होगा और साथ ही साथ इसमें very short range air defence system भी रहेगा। और दोस्तों नेवी के कॉर्वेट प्रोजेक्ट के सबसे महत्वपूर्ण कड़ी है ये Next Generation के कॉर्वेट या फिर कहे तो NGC. हालांकि पहले के रिपोर्ट में बताया जा रहा था कि ऐसा टोटल सात जहाज नेवी के लिए खरीदा जाएगा, पर अब बताया जा रहा है कि सात नहीं बल्कि टोटल आठ जहाजों को लेके मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से अप्रूवल दिया गया है। दोस्तों बताया जा रहा है कि ये जो Next Generation के कॉर्वेट या फिर कहे तो NGC प्रोजेक्ट है, ये असल में कुछ और नहीं बल्कि project 28A मतलब कमोर्टा क्लास के कॉर्वेटों के एक सक्सेसर होगा। हालांकि पहले के कुछ रिपोर्टों में यह भी बताया गया था कि Indian Navy Kamorta क्लास के अंतर्गत टोटल आठ जहाजों को अपने बेड़े में शामिल करना चाहता है, जिनमें चार जहाज तो इनिशियली आएगा जबकि बाकी के चार जहाज एक फॉलो ऑन ऑर्डर के अंतर्गत आएगा। पर बाद में इन सभी रिपोर्टों को झुटलाते हुए सभी बातों को खारिज कर दिया गया। पर दोस्तों अब Next Generation के कॉर्वेट प्रोजेक्ट के अंतर्गत ये P twenty eight A project को आगे बढ़ाया जाएगा। असल में दोस्तों project 28A के बारे में पहली बार खुलासा साल 2008 में नेवी के मैरीटाइम कैपेबिलिटीज पर्सपेक्टिव प्लान 2022 में किया गया था, जिसके अंतर्गत नेवी के कैपेबिलिटी को मजबूत करने के लिए इंडिजीनियस कंस्ट्रक्शन और कंपोनेंट के अंतर्गत नेवी के लिए दो कैडेट ट्रेनिंग शिप, पांच अतिरिक्त ऑफशोर पेट्रोल वेसल, चार गोवा शिपयार्ड लिमिटेड की तरफ से निर्माण किए जाने वाले जहाज, तीन लैंडिंग platform डॉक, सात प्रोजेक्ट 17A मतलब शिवालिक क्लास के फ्रिगेट, छह एसएस के मतलब कन्वेंशनल सबमरीन जो कि प्रोजेक्ट 75 आई के अंतर्गत नेवी के लिए हासिल किया जाएगा और इसके साथ साथ आठ guided missile corvette under project 28A के अंतर्गत हासिल किया जाएगा। और दोस्तों अक्टूबर 2016 में पहली बार इन कॉर्वेटों को बनाने को लेके नेवी के द्वारा प्रिपरेशन का खुलासा किया गया। दोस्तों बताया जा रहा है कि इंडियन शिपयार्ड में ही संपूर्ण इंडिजीनियस डिजाइन के तहत इन कॉर्वेटों को तैयार किया जाएगा और इन कॉर्वेटों के पास इतना कैपेबिलिटी होना चाहिए कि ये सरफेस टू सरफेस मिसाइलों के अटैक, anti submarine warfare operation को अंजाम दे सके। स्पेसिफिकेशन जो अब तक प्रोवाइड किया गया है उसके मुताबिक Indian Navy के ये जो जहाज है इसका रेंज कम से कम 4000 नॉटिकल माइल मतलब 7400 किलोमीटर तक होना चाहिए। हालांकि जहाज के एवरेज स्पीड 27 नॉट मतलब 50 किलोमीटर पर आवर तक होना चाहिए, पर इसके मैक्सिमम रफ्तार के बारे में स्पेसिफिकेशन में कोई जानकारी नहीं दिया गया है। पर दोस्तों 2016 में जो रिपोर्ट जारी किया गया था उसके टाइमलाइन को अगर देखा जाए तो नेवी के ये प्रोजेक्ट फिलहाल डिले हो चुका है। 2016 के उस रिपोर्ट के मुताबिक नेवी इन जहाजों में से पहला जहाज़ साल 2023 तक हासिल करना चाहता था। दूसरी तरफ़ जहाज़ के जो आकार के स्पेसिफिकेशन का खुलासा हुआ है, उसके मुताबिक जहाज़ सिंगल हल कॉन्फ़िगरेशन में होना चाहिए, जिसका लंबाई कम से कम 120 मीटर हो या इससे थोड़ा छोटा होने से भी चलेगा, लेकिन जहाज़ के जो डिज़ाइन है वो स्टेल्थ डिज़ाइन का होना चाहिए ताकि इसके radar cross section, acoustic signature, magnetic signature, infrared signature कम से कम हो। हथियार के रूप में जहाज़ के पास कम से कम आठ सरफेस टू सरफेस मिसाइलों को कैरी करने का क्षमता होना चाहिए। और ये जो मिसाइल है इसके पास भी सी स्क्रीमिंग कैपेबिलिटी मतलब पानी के सतह से लग के उड़ान भरने का क्षमता होना चाहिए और ये क्षमता भी तीन से पाँच मीटर के अंदर होना चाहिए। हालाँकि इन मिसाइलों के रफ्तार भी सुपरसोनिक मतलब मार्क थ्री के आसपास होना चाहिए। और दोस्तों इसका सिंपल मतलब ये है कि जहाज़ में ब्रह्मोस मिसाइलों को ही तैनात किया जाएगा। हालाँकि इसके अलावा हथियार के रूप में जहाज़ में active tow array, sonar, light weight torpedo launcher भी होना आवश्यक है। जहाज़ में इस्तेमाल होने वाले अन्य कुछ महत्वपूर्ण सेंसर्स को लेकर नेवी की तरफ़ से बताया गया था कि जहाज़ में कम से कम एक मल्टी फंक्शनल रैडर और एक थ्रेट अलर्ट रैडर होना चाहिए जो कि लंबे दूरी से वॉरशिपों को आइडेंटिफाई करने के साथ साथ अर्ली वार्निंग का भी काम कर सके। फ़िलहाल दोस्तों अगर इंडिजीनियस शिप और सबमरीन कंस्ट्रक्शन को देखा जाए तो करीब करीब पचास के आसपास जहाजों का निर्माण इंडिजीनियसली भारत के अलग अलग शिपयार्ड में किया जा रहा है। और दोस्तों अगर Next Generation के कॉर्बेट प्रोजेक्ट को देखा जाए तो ऑलरेडी India इस तरीके के कॉर्बेट का डेवलपमेंट कर चुका है जो project 28 के अंतर्गत हुआ था, जिसे हम कमोर्टा क्लास के जहाज़ के नाम से जानते हैं। ऐसा टोटल चार जहाज़ India के द्वारा बनाया गया है और इन जहाजों के निर्माण का काम Kolkata स्थित Garden Reach ship building and engineering की तरफ़ से किया गया है और साल 2014 में इन जहाजों को Indian Navy के हवाले भी किया जा चुका है। दोस्तों ये भारी भरकम और काफ़ी ताकतवर और स्टेल्थ डिज़ाइन के कॉर्वेट है और दोस्तों इस डिज़ाइन और इसमें इस्तेमाल होने वाले कुछ इक्विपमेंटों के मदद भी project 28A में भारत ले सकेगा। दोस्तों बताया जा रहा है कि ये जो जहाज़ है ये खाली Next Generation के कॉर्वेट नहीं बल्कि इसके पास anti-submarine warfare कैपेबिलिटी भी काफ़ी ताकतवर होना चाहिए और इसके पास एस एस एम मतलब सरफेस टू सरफेस मिसाइल के साथ ऑफेंसिव अटैक कैपेबिलिटी भी होना चाहिए। इसमें लोकल नेवल डिफेंस और एम आई ओ और वीवीएसएस ऑपरेशन का भी कैपेबिलिटी होना आवश्यक है। और दोस्तों साथ ही साथ ये जहाज़ अधिक से अधिक मात्रा में इंडिजीनियस कंपोनेंटों से लैस होगा, क्योंकि इससे पहले जो project 28 के अंतर्गत जहाजों का निर्माण किया गया है उसमें करीबन नब्बे प्रतिशत इंडोजेनियस कंपोनेंट है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।